हेलो एवरीवन, mathphobia में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी न्यूज़ है। Cbse ने कल अपना 30% सिलेबस सारे सब्जेक्ट्स के लिए नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लासेस के लिए रिड्यूस कर दिया है। क्या रिड्यूस हुआ है, क्या क्या आ रहा है, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको लिंक दे रखा है, चेक कर लीजिए। ये तो बहुत अच्छी न्यूज़ है। अब हम वही सब करेंगे जो 2020-21 में आने वाला है। जो एग्ज़ाम होंगे 2021 में, उसमें 30% सिलेबस आपका कम हो गया, यानी आपको सिर्फ 70% प्रिपेयर करना है। डिस्क्रिप्शन में लिंक ज़रूर देखिएगा। एक्सरसाइज 1.4 नंबर सिस्टम हमारा चल रहा था। एक्सरसाइज 1.4 की तरफ आते हैं। क्वेश्चन आपके सामने है कि visualise 3.765 on the number line using successive magnification. बच्चों, Successive Magnification का मतलब होता है जैसे कि आप लोग अपने मोबाइल में गूगल मैप्स खोलते हैं तो किसी भी लोकेशन पे जाकर आप जूम करते हैं, उसे क्या करते हैं, जूम, तो उसी को Successive Magnification कहा जाता है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इसके अंदर 3.765 को हमें दिखाना है किस पे, नंबर लाइन पे, सक्सेसिव मैग्नीफाइड फॉर्म के अंदर। ठीक है, अब ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले आप मुझे ये बताइए, जो 3.765 है ये किन दो इंटीजर्स के बीच में लाई करता है? ये बेसिकली लाई करता है हमारा 3 और 4 के बीच में। जी हाँ, तो सबसे पहले आपको करना कुछ नहीं है, एक नंबर लाइन बना देनी है। उससे भी पहले आप लोग लिखेंगे 3.765 लाइज बिटवीन 3 एंड 4। 3 और 4 के बीच में तो लाई करता है। 3 पॉइंट एनीथिंग, 3.5 हो, 3.86 हो या 3.962 हो, वो लाई करता है 3 और 4 के बीच में। लिख दिया आप लोगों ने। तो आप लोगों ने एक नंबर लाइन बना दी और उस पर 10 डिविजन्स आपने मार्क कर दी। लास्ट में एक 11th भी दे दीजिएगा। स्टार्टिंग में लिखिए 3, एंड में लिखिए 4, क्योंकि 3.765 3 और 4 के बीच में लाई करता है। ठीक है, यहाँ पे आप लोगों ने इसे मार्क कर दिया। अब 3 के बाद 3.1, 3.2 से लेके आप 4 तक इसमें मार्क कर देंगे। ठीक है, और यहाँ लिख देंगे आप लोग कि 3.7 लाइज बिटवीन 3 एंड 4। क्लियर हो गई बात। अब आप मुझे बताइए बच्चे कि 3.76 जो है वो 3.7 और 8 के बीच में लाई करता है, तो यहाँ पे मैग्नीफाई करेंगे तो इस चीज़ को बढ़ा देंगे। ठीक है, तो ये इस तरह हमने मार्क कर दिया, फिर नंबर लाइन बना दी। अब 3.7, 3.7, 3.70 एक ही बात है, तो 3.70 आपने लिखा और 3.80 एंड में लिख दिया। बीच में आपने 9 डिविजन्स ले ली, 3.71, 3.72 एंड सो ऑन। अब आपने यहाँ लिख दिया 3.76 लाइज बिटवीन 3.7 एंड 3.8, 3.70, 3.80 भी आप लोग लिख सकते हैं। बात समझ में आ रही है? कंस्ट्रक्शन बहुत साफ होनी चाहिए, लाइन वर्क आपका बहुत क्लीन होना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट 3.765, तो 3.765 तो बच्चों 3.760 और 3.770 के बीच में लाई करता है, तो वही हमने किया, इन दोनों पे मैग्नीफाई कर दिया। तो यहाँ इसको नंबर लाइन पे दिखा दिया गया। 3.760 स्टार्टिंग में लिख दिया, लास्ट में आपने 3.770 लिख दिया और बीच में आपने 9 डिविजन्स ले ली। तो आपने देखा कि 3.760 के बाद आता है, यहाँ स्पेस नहीं थी इसलिए मैंने नीचे लिख दिया। आप भी ऐसा कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। 3.761, फिर 3.762, 763, 764 और ये रहा हमारा 3.765, यहाँ पर ब्लैक से लिखा हुआ मैंने, ठीक है। इसी तरह आपको ये दिखाना है और यहाँ लिख दीजिएगा लास्ट में 3.765 लाइज बिटवीन 3.760 एंड 3.770, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा जो Successive Magnification का टॉपिक है वो कंप्लीट हो चुका है। सेफ रहिए, घर में हेल्दी रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिए। लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा वीडियो, ठीक है। Thank you.